डिक्टेशन स्टार्ट होगा पांच सेकिन बाद स्टार्ट महीला अधिकारों की लडाई अब नई नहीं रह गई है फिर भी अजीबों गरीब तरक दे कर महीलाओं को उनके अधिकारों से वंचित रखने की कुचेश्टा जारी है भारतिय तट रक्सक बल ने सुप्रिम कोट को बताया है कि महीलाओं को इस्थाई कमीशन नहीं दिया जा सकता क्योंकि एसा करने से पहले जहाजों में महीलाओं की अनुकूल कई तरह के बुनियादी बदलाव करने होंगे यह भी कहा गया कि यह बल मुख्य रूप से समुद्री सेना है जहां 66 फीसदी सेवाएं चलती नौकाओं पर देनी होती हैं सिर्व 33 फीसदी कर्मियों को ही तटिये इकाईयों में रखा जाता है सुप्रिम कोट ने तटरक्सक बल द्वारा दाखिल हलफ नामे के अनुसार सोट सर्विस कमीशन में नियुक्ती की सरतों में ही बताया जा चुका है कि उन्हें स्थाई कमीशन नहीं दिया जा सकता हालांकि महिलाओं को धीरे धीरे स्थाई कमीशन देने का वादा करते हुए कह गया कि 10 फीसदी पदों पर विचार किया गया है सुप्रिम कोर्ट स्थाई कमीशन के लिए एक अधिकारी प्रियंका त्यागी की याचिका पर सुनवाई कर रहा है यह तरक एकदम बेबुनियादी नहीं है कि महिलाओं को इस्थाई कमीशन से पहले जहाजों में बुनियादी बदलाव करने होंगे लेकिन इसी के साथ यह सवाल भी पेदा होता है कि ये बदलाव अब तक क्यों नहीं किये गए सुप्रिम कोर्ट सभी सुरक्षा बलो में महिलाओं को तवज्जो देने के इरादे से कई फैसले पहले ही कर चुका है यह सुप्रिम कोर्ट की ही सक्ती का नतीजा है कि तीनों भारतिय सेनाओं में महिलाओं को इस्थाई कमीशन मिलने लगा है और रक्षा अकादमियों में प्रवेश के लिए रूढी वादी सोच में बदलाव की सुरुआत हो चुकी है जिस तरह के तरक तटरक्षक बल ने दिये हैं उसी तरह के तरक सेना भी पहले सुप्रिम कोर्ट में दे चुकी है होना तो यह चाहिए था कि कोर्ट में गए बिना ही महिलाओं को उनका अधिकार मिल जाता पर हो यह रहा है कि पूरुस सत्तात्मक व्यवस्था में यथा संभव टालम्टोल का रवया अपनाया जा रहा है बात सिर्फ सेना या सुरक्षा बलों की ही नहीं है अन्य क्षित्रों में भी अधिकारों के लिए महिलाओं को लंबी लडाई लड़नी पड़ सकती है चाहे ऐ सवेतनिक मात्रित्व अवकास का मामला हो कार्य स्थल पर नवजात सिसू की देखभाल का सामान्य तवर पर दफ्तरों में इनकी और ध्यान नहीं दिया जाता है यह वाकई दुर्भाग्य पूर्ण है समाज को महिलाओं और बच्चों के अनुकूल बनाए बगेर हम सभ्य नहीं हो सकते सुप्रिम कोरट ने भी महिला अधिकारों की रक्सा के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए है जिसका असर भी दिख रहा है महिला अधिकारों की रक्सा की जंग महिलाओं के लिए ही नहीं समाज के विकास के लिए भी जरूरी है समाप्त दोस्तो इस डिक्टेशन का पेडियो फाइल अपने टेलिग्राम चैनल और वीडियो की डिस्क्रिफिर में डाल लगा है सो अगर आप चाहते हैं दोस्तो रोजाना ऐसे डिक्टेशन और सरकारी नोकर की अपडेट सबसे पहले पाना तो हमारे इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजाएं